द रणवीर शो क्लिप्स में आपका स्वागत है। यूट्यूब का एक इकलौता चैनल जहां आपको हर चीज के बारे में नॉलेज मिलेगी।
अब आते हैं हम Mercury पे, बुध। ये नंबर पाँच से रिप्रेजेंट होता है न्यूमरोलॉजी में, विच इज़ अगर आप पाँच को बॉर्न हुए हैं, फोर्टीन को बॉर्न हुए हैं या ट्वेंटी थ्री को बॉर्न हुए हैं, then you are ruled by Mercury. और इन हॉरोस्कोप यानी कि astrology में बुध रिप्रेजेंट करता है intellect को, इंटेलिजेंस को, आपकी बुद्धि को, आपके बिजनेस स्किल्स को, आपकी वाणी को। इसलिए कहा जाता है कि जब फर्स्ट हाउस में Mercury बैठे किसी के, तो ये व्यक्ति तारीफ पसंद होता है, तारीफ करने वाला होता है, बहुत टॉकेटिव होता है। लाल किताब जिसकी मैं बात कर रहा था वो भी पार्ट है astrology का, वो भी इन्हीं हाउसेस के बारे में बात करता है। लाल किताब में इट इज़ रिटन कि if your Mercury sitting in ninth house it is a very very bad position, क्योंकि वहाँ पे आपकी बुद्धि काम नहीं करती, उसके रिजल्ट नहीं आते। जो नाइन्थ हाउस Mercury लेकर बैठे हैं, अगर वो कंबस्ट नहीं है या जुपिटर का एस्पेक्ट नहीं है उसके ऊपर, तो वो अपनी लाइफ में स्ट्रगल कर रहे हैं। और अगर Mercury को देखा जाए, Mercury की एक्सेलेंट पोजीशन सेवेंथ हाउस मानी गई है। सेवेंथ हाउस में Mercury बैठा होता है, बचपन भी खुशी में, जवानी भी खुशी में, बुढ़ापा भी खुशी में। और आप अगर सोचो सेवेंथ हाउस में Mercury बैठा है, Mercury क्या intellect है, दिमाग कहाँ लगाओगे?
स्पाउस में।
हाँ, स्पाउस में आप दिमाग लगाओगे, तो यानी कि जब आप शादी करने जा रहे हो, बहुत दिमाग लगा रहे हो कि सरकारी नौकरी है कि नहीं है, इसके फादर क्या करते हैं, दहेज मिलेगा या नहीं मिलेगा, सुंदर दिखेगी या नहीं दिखेगी मेरे सामने। तो you are putting all your intellect intellect in marriage, ठीक है। तो या फिर बिजनेस में सारा दिमाग बिजनेस में जा रहा है और कहीं दिमाग जा ही नहीं रहा है। तो आपकी इंटेलिजेंस, आपका intellect किस जगह पर जाएगा, दैट इज ऑल Mercury, वो आपको सब आराम से बता देगा। Mercury की पोजीशन अगर आपके फोर्थ हाउस में आ जाए, चौथे घर का बुध, ये अच्छा बुध माना जाता है। ये आपकी intellect आपकी मदर को हैप्पी करने में, आपकी फैमिली इन्वायरमेंट को अच्छा करने में, आपको राज सिंहासन कैसे मिलेगा उसकी तरफ, fourth house Mercury is very good. Fifth house में आया तो आपका intellect आपकी एजुकेशन में, आपका intellect आपकी स्टडीज़ में, आपका intellect आपके बच्चों को और ज़्यादा अच्छी परवरिश देने में। इस तरह से Mercury जहाँ भी बैठेगा बारह घरों में, वहाँ पे आपकी बुद्धि जाएगी, वहाँ पे आपका intellect जाएगा। Mercury in itself it is a retrograde, बहुत जल्दी रेट्रोगेट हो जाता है, साल में दो बार कम से। रेट्रोगेट मतलब होता है कि अभी मैं ऐसे चल रहा हूँ, अब मैं ऐसे चलूँगा, ठीक है। एक्चुअल में स्काई में ऐसे नहीं चलता प्लेनेट, कोई भी प्लेनेट उल्टा नहीं चलता, बट देखने में एक ऑप्टिकल इल्यूजन होता है जिसमें वो लग रहा होता है कि वो उल्टा चल रहा है। अब जब वो उल्टा चल रहा था तब आप प्रकट हो गए धरती पे, तो आपकी कुंडली में आर या फिर वा लिख के आ जाएगा। That is a retrograde position. Retrograde position किसी भी प्लेनेट की होती है तो ज़िद्दी हो जाते हैं वो कि अब बेटा मैं ये काम करवा के रहूँगा। अब मुझे अगर रात में नेहा से मिलने जाना है तो मैं मिलूंगा, चाहे मम्मी मारे चाहे पापा बेल्टी बेल्ट बजाएं मुझे, ठीक है। तो रेट्रोगेट प्लेनेट ऐसे होते हैं। तो अगर आपका मर, Mercury रेट्रोगेट हो जाता है, लेट्स सपोज वो सेवेंथ हाउस में रेट्रोगेट हो गया, तो आप शादी जिससे करनी है उससे करनी है, बात खत्म।
अब सैटर्न भी रेट्रोग्रेड हो सकता है, सैटर्न सेवेंथ हाउस में रेट्रोग्रेड हो, शादी नहीं होगी, नहीं करवाऊंगा शादी में, ये सैटर्न की जिद है। या एस्पेक्ट भी कर देना रेट्रोग्रेड सैटर्न सेवेंथ हाउस, नहीं होती शादी, very delay, unless until Jupiter बीच में ना आ जाए। सो Mercury को हम समझ रहे हैं ऐसे पाँच नंबर वाले होते हैं। पाँच नंबर वाले व्यक्ति आपको मिलेंगे ना, Mercury is the fastest moving planet, सबसे तेज स्पीड से घूमने वाला ग्रह है। तो ज-, नंबर पाँच, चौदह, तेईस वालों में आप एक चीज़ कॉमन पाओगे, उनका दिमाग सुबह से लेकर शाम तक चल रहा है, थॉट्स आ ही जा रहे हैं, आ ही जा रहे हैं, बॉम्बार्डिंग हो रही है थॉट्स की उनके ऊपर। नंबर पाँच वाला व्यक्ति आपको हो ही नहीं सकता वो बिजनेस करने के बारे में सोचे ना। ये पता है क्या सोचते हैं? ये सोचते हैं मोमोज खाने गया मैं, सौ रुपये के दस मोमोज हैं, मेरे बैठे बैठे दस लोगों ने खा लिए, हज़ार रुपये तो उसने अभी बना दिए, लगभग दस, लगभग सौ लोग तो आते ही होंगे इसके पास, तो हज़ार इंटू सौ यार दस हज़ार का बिजनेस है या एक, एक लाख का बिजनेस है, तो महीने में कितना कमाता होगा, उसमें इसकी यार सिक्सटी परसेंट कॉस्ट काट दूँ, फोर्टी परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है इसको। ये पाँच नंबर वाले इस तरह से सोचते हैं।
हम्म।
So they are very business oriented person. और पाँच नंबर है तो वाणी के धनी बाय डिफॉल्ट हो ही जाते हैं। इनको कहा जाता है कि ये अपना काम निकलवाना जानते हैं, they know how to get work from people. पाँच नंबर वाले व्यक्ति का क्योंकि माइंड कंटिन्यूसली चलता चला जा रहा है, तो हो क्या रहा है कि वो अपनी सेहत के बारे में ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। जैसे राकेश झुनझुनवाला, उनसे जब पूछा गया लास्ट के टाइम में इंटरव्यू में कि आपकी सबसे अच्छी और सबसे बुरी इन्वेस्टमेंट क्या है, तो उनका अच्छी तो मैंने बहुत करी, पर मेरी एक बुरी इन्वेस्टमेंट ये है कि मैंने अपनी हेल्थ में कभी इन्वेस्ट नहीं किया। सो वो पाँच नंबर थे। बट वहीं ऑन द अदर हैंड आप विराट कोहली को देखो, पाँच नंबर वो भी है, पर उसने हेल्थ में इन्वेस्ट किया, तो उसने क्या किया, Mercury को बैलेंस किया बाई हिज ओन एक्शंस।
हम्म।
ठीक है, तो आप इस तरह से Mercury को बैलेंस कर सकते हो। ज्योतिष में कई बार एस्ट्रोलॉजर ना अगर Mercury की बैड प्लेसमेंट देख लेते हैं ना, तो कहते हैं यार ले जाओ अपना चार्ट, नहीं देखना, ठीक है, क्योंकि क्या करूँगा, तुम्हारी बुद्धि खराब है, तो मैं तुम्हें कितना समझा दूंगा। इट इज़ लाइक कि मैं आपको कहूँगा कि आप ना सूर्य को जल चढ़ा दीजिए रणवीर जी, ये आपके लिए एक रेमेडी है। बट आप कहोगे कितने बजे, सौ एम एल चढ़ाऊँ कि दो सौ एम एल चढ़ाऊँ, किस तरह फेस करना है, कपड़े पहनने नहीं पहनने, कितनी बार चढ़ाना है, कब तक चढ़ाना है। जैसे ही इंसान टेक्निकलिटी में चला जाए, आप समझ जाना उसका Mercury बैड है। Mercury आपके दांत भी हैं, अगर आप किसी को देख रहे हो उसके दांत आपको उबड़ खाबड़ नजर आ जाए, समझ जाओ Mercury बैड है, उसका बुरा है, Mercury उसका खराब है। Mercury आपके घर में नॉर्थ की जो डायरेक्शन है उसको भी रिप्रेजेंट करता है। तो अगर आपके नॉर्थ की डायरेक्शन में कोई गोल चीज़ रखी है, जैसे घड़ा रखा है या वायर लिपटी हुई रखी है, ऊन के गोले रखे हैं, समथिंग गोल वहाँ पे रखा हुआ है, then also it is a indication कि Mercury खराब है। ऑल्सो अगर आपके घर में चौड़े पत्ते वाले पौधे या फिर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट अनयूज्ड हैं, इंडिकेशन है Mercury खराब है, आप उनको हटाएंगे ये ठीक हो जाएगा। तो there is a little little indications every planet gives you. वो बार बार आते हैं और आपको एक इंडिकेशन देते हैं कि ये ठीक कर ले, यहाँ पे ये ठीक कर लो।
और पाँच चौदह तेईस को समझा जाए अगर इसी मरकुरी के बहाने, तो नंबर पाँच वाला व्यक्ति के पास एक तो मैजिकल पावर भगवान ने दी है कि वो चेंज को बहुत एक्सेप्ट कर लेता है, वो समझ जाता है कि मार्केट में क्या बदलने वाला है, उस हिसाब से अपने आप को अडेप्ट कर लेता है। बट यही दिमाग जो इतना चल रहा है और उसको बहुत ज़्यादा भाग्यशाली बना रहा है, बहुत ज़्यादा उसको वर्कोहॉलिक बना रहा है, तीस की उम्र के बाद लगता है कि यार बस कर, अब चुप हो जा, अब शांत हो जा यार, अब तो चुप हो जा। ये दिमाग चुप नहीं होता। इसलिए आप यूजुअली नंबर फाइव पीपल को देखोगे कि जब वो थर्टी क्रॉस करते हैं ना, तो वो सुकून की तलाश करते हैं। इसलिए नंबर पाँच को आप ट्रैवल बहुत पसंद आ जाता है, माउंटेन्स बहुत पसंद आ जाते हैं और यहाँ पे घूमना बहुत पसंद होता है। मरकुरी का ग्रीन कलर होता है, तो अगर आपके घर के आसपास बहुत ज़्यादा ग्रीनरी है, योर मरकुरी इज़ गुड. आपके ऑफिस में प्ले बहुत ज़्यादा प्लांट्स लगे हुए, मरकुरी इज़ गुड. और नहीं है तो लगा लो, ठीक है, आपका मरकुरी बैलेंस हो जाएगा।
एट्थ हाउस में अगर मर्क्यूरी है तो इसका मतलब क्या? <laughs>
एट्थ हाउस में मरकुरी है तो intellect कहाँ जाएगा? एट्थ हाउस की चीज़ों में जाएगा। एट्थ हाउस मिस्टिक है, मिस्ट्री है, तो आपको मिस्ट्री अनफोल्ड करने में ज़्यादा intellect आएगा कि यूट्यूब में कैसे ग्रो करना है, इसकी मिस्ट्री अनफोल्ड कर दी। आ, अपने काम में किस तरह से शाइन करना है, जैसे आपने मुझे एक चीज़ नहीं बताई, ठीक है, वो मिस्ट्री थी आपके लिए, ठीक है, ये मिस्ट्री आपने तो कहीं ना कहीं से अनफोल्ड कर ली है, है ना। सो ये है आपका ज़्यादा से ज़्यादा intellect वहाँ पर जाएगा, वहाँ पे आपकी बुद्धि जाएगी। Eighth house Mercury,
Eighth house is house of mystery.
house of mystery, जो भी ज्ञान गुप्त है, जैसे अकल्ट को क्यों रखा गया है इसमें, क्योंकि वो गुप्त है। इसी में आयुर्वेदा भी है, इसी में योगा भी है, इसी में मैन्युफैक्चरिंग है, टैक्स भी का काम भी आता है।
Hmm
जैसे अब फॉर एग्जांपल मैं आपको एक और चीज़ यहाँ पे, अब हमारी ऑडियंस अगर यहाँ तक आ गई तो वो आने की वो इंटरेस्टेड है। आप देखो कि एट्थ हाउस में नंबर कौन सा लिखा है, थ्री।
थ्री.
थ्री ये जेमिनाई का साइन है, जेमिनाई का लॉर्ड मरकुरी खुद होता है। तो यहाँ पर भी आपका मरकुरी उसी के घर में बैठा है, जैसे सैटर्न बैठा था, ठीक है।
Hmm
तो ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चार्ट नहीं है, बट फिर भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बन जा रहा है, क्योंकि प्लेसमेंट प्लेनेट की खराब है बट खुद के घर में है। अब आप कितने भी पागल आदमी हो पर कभी अपने घर को आग नहीं लगाओगे, अपने घर को नहीं फूकोगे।
hmm.
तो यहाँ पर जो मरकुरी से प्रोटेक्ट करेगा, अपने हाउस को बचा के रखेगा।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।